दोस्तों, अगर आप भी केएल राहुल और भुवनेश्वर कुमार को शानदार खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, नवाबों के शहर में छाए लखनऊ के गेंदबाज अपनी आग उगलती हुई गेंदबाजी से मचाई इस कदर तबाही, तहस नहस हो गया ऑरेंज आर्मी हैदराबाद का बल्लेबाजी क्रम। तो आखिर कैसे लखनऊ की घातक गेंदबाजी का जवाब देते हुए हैदराबाद ने किया पलटवार? क्या कुछ हुआ इस महामुकाबले में जिसे देखने वाले अपने दांतों तले उंगली दबाने पर मजबूर हो गए? टॉप ऑर्डर के ध्वस्त होने के बाद किस बल्लेबाज ने मचाया है कोहराम? इस महामुकाबले की पूरी हाईलाइट हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि उमरान मलिक और भुवनेश्वर कुमार में सबसे खतरनाक गेंदबाज कौन है? हमें नीचे comment करके जरूर बताइए। दोस्तों, नवाबों के शहर लखनऊ में होम टीम के सामने ऑरेंज आर्मी हैदराबाद की चुनौती दी। अपने अफ्रीकी सितारों की वापसी से हैदराबाद का कॉन्फिडेंस भी सातवें आसमान पर था। इस महामुकाबले पर पूरी दुनिया की नजरें टिकी हुई थी। लखनऊ का इकाना स्टेडियम खचाखच भरा हुआ था। दर्शकों में जोश अपने चरम पर था। इस मुकाबले में जब सिक्का उछला तो हैदराबाद के कप्तान एडम मार्करम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। इंपैक्ट प्लेयर का फायदा उठाने के इरादे से हैदराबाद केवल तीन फॉरेन खिलाड़ियों के साथ इस मुकाबले में उतर रहा था। लखनऊ को एक करारा झटका लगा और पिछले मुकाबले में पांच विकेट चटकाने वाले उनके सबसे अहम गेंदबाज मार्क वुड इस मुकाबले से बाहर हो चुके थे। हैदराबाद के लिए अपनी टीम को एक धाकड़ शुरुआत दिलाने के इरादे से एक नई ओपनिंग जोड़ी मयंक अग्रवाल के साथ अनमोल प्रीत सिंह मैदान में आए थे। पहले ही ओवर में इनके सामने काइल मायर्स की चुनौती थी। उम्मीदों के विपरीत इस मुकाबले की शुरुआत बेहद धीमी हुई, जहां पहले ओवर में गेंदबाज ने इन दोनों बल्लेबाजों को हाथ खोलने का बिल्कुल भी मौका नहीं दिया और पूरे ओवर में दोनों बल्लेबाज मिलकर केवल पांच रन जोड़ पाए। लखनऊ के गेंदबाजों ने शुरू से ही हैदराबाद का दबाव बनाना शुरू कर दिया था। पिच बल्लेबाजी नहीं बल्कि गेंदबाजों को मुफीद लग रही थी, जिसका वह बखूबी फायदा उठा रहे थे। लेकिन अनमोल प्रीत सिंह ने भी बहुत जल्द अपने हाथ खोलने शुरू कर दिए। जयदेव उनादकट की घातक बाउंसर पर अपने हुक शॉट का नजारा दिखाते हुए उन्होंने गेंद को बाउंड्री के बाहर बहुत दूर मार दिया। उनका वह अद्भुत छक्का देखकर गेंदबाज भी हैरान रह गया। ऐसा लग रहा था कि यह खिलाड़ी बेहद शानदार फॉर्म में है। जी हां दोस्तों, रनों की रफ्तार में अब इजाफा करने के लिए यह दोनों खिलाड़ी देख रहे थे। यह बात केएल राहुल भी जानते थे और उन्होंने पिच के मद्देनजर बहुत जल्द कृणाल पांड्या को गेंदबाजी आक्रमण पर लगा दिया। वह दोनों बल्लेबाजों को बिल्कुल भी पेश नहीं देना चाहते थे, लेकिन बल्लेबाज अपनी कला में माहिर थे। अग्रवाल ने कुणाल की पहली गेंद पर स्वीप शॉट से चौका बटोर कर इस ओवर को बड़ा बनाने का इरादा जाहिर कर दिया। ऐसा लग रहा था कि वह इस गेंदबाज के परखच्चे उड़ा देंगे, लेकिन कुणाल भी जाल बिछाने में माहिर हैं। उन्होंने इस बल्लेबाज और हैदराबाद के सभी इरादों पर पानी फेरते हुए मयंक अग्रवाल को अपने जाल में फंसा लिया। दोबारा गेंद को बाउंड्री के बाहर फेंकने के प्रयास में मयंक तीस यार्ड सर्कल में ही अपना कैच थमा कर वापस लौट गए। यह हैदराबाद को बहुत बड़ा झटका था, क्योंकि मयंक अग्रवाल केवल छह गेंदों पर आठ रन बनाकर चलते बने थे। अब तो मुकाबला लखनऊ की तरफ जाता दिख रहा था, क्योंकि तीन ओवरों में हैदराबाद केवल इक्कीस रन बना पाई थी। वहीं मयंक के आउट होने के बाद बल्लेबाजी करने आए थे राहुल त्रिपाठी। इस धीमी पिच पर गेंदबाजों का दबदबा साफ नजर आ रहा था। दोनों बल्लेबाज एक एक रन के लिए तरस रहे थे। बड़ी मुश्किल से गेंद का संपर्क बल्ले से हो पा रहा था। ऐसा लग रहा था यह बल्लेबाजों की कब्रगाह है और गेंदबाज इस पर राज करने वाले हैं। कृणाल पांड्या अपनी घातक गेंदबाजी से हैदराबाद पर पूरी तरह से दबाव बनाए हुए थे, लेकिन देखते ही देखते अनमोल प्रीत सिंह ने भी अपने अंदाज में बदलाव करना शुरू कर दिया। पांचवें ओवर में गेंदबाजी करने आए कुणाल को आड़े हाथों लेते हुए उन्होंने लगातार दो गेंदों पर दो खतरनाक चौके जड़कर अचानक से मुकाबले को पलटने का ऐलान कर दिया था।
उनके वह खतरनाक शॉट देखकर कुणाल पांड्या भी हैरान थे। उन्हें अपनी आंखों पर भरोसा ही नहीं हो रहा था, लेकिन अचानक से मुकाबला लखनऊ की पकड़ से दूर जाने लगा था। अनमोल प्रीत सिंह को देखकर राहुल त्रिपाठी ने भी अपना अंदाज बदला और पावर प्ले का अंतिम ओवर लेकर आए। यश ठाकुर की पहली गेंद पर उन्होंने विकेट के पीछे इतना खूबसूरत शॉट लगाया कि पूरा स्टेडियम देखता ही रह गया। घुटनों पर बैठकर उनका लगाया गया वह चौका उनकी क्लास को दर्शा रहा था। जी हाँ दोस्तों, इस ओवर को बढ़ाते हुए अनमोल प्रीत सिंह ने भी एक खूबसूरत चौका बटोर कर पावर प्ले में अपनी टीम को तिरालीस रनों तक पहुंचा दिया था। अब तक मुकाबला लगभग बराबरी पर चल रहा था, जहां लखनऊ को भी सफलता मिली थी और बल्लेबाजों के बल्ले से भी निकले थे। या दोनों बल्लेबाज शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे। वहीं इनके हैदराबाद की backbone Harry Wood, Aiden Markram जैसे बल्लेबाजों का आना बाकी है। ऐसे में हैदराबाद कम से कम 170 रन इस पिच पर बनाने चाहेगी। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है कि हैदराबाद और लखनऊ में कौन सी टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई कर सकती है? हमें नीचे comment करके जरूर बताइए और ऐसी शानदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।